आजकल रेनी सीज़न है और इन बरसातों में बारिश के पानी से जितना फ़ायदा पौधों को होता है, उतना ही ज़्यादा नुकसान भी होता है। कीड़े मकोड़े अजीब अजीब तरीके के फंगस क्रिएट होती ही रहती है। तो एक ऐसी चीज़ बिल्कुल घर में पाई जाने वाली दो रुपए की चीज़ से आप अपने प्लांट्स को बचा सकते हैं। और सिर्फ इसके इस्तेमाल से ही नहीं, मैं पेस्टिसाइड, फंगिसाइड या fertilizer बनाऊंगी। एक चीज़ और है मेरे पास जिससे कि मैं बिल्कुल जादुई fertilizer बनाकर अपने प्लांट्स को देने वाली हूँ। तो ये fertilizer आपको बिल्कुल मुफ्त में बनकर तैयार होगा और बिल्कुल एक बेहतरीन अमेजिंग सा असर रखने वाला fertilizer रेडी होगा। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. तो एक बकेट में मैंने पानी भर लिया है और इस पानी में मैंने एक दो बूंद शैम्पू का यूज़ किया है। तो बूंद ही काफ़ी है और बस उसको घोल दीजिए पानी में। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये फटे दूध का पानी है या इसको आप पनीर का पानी भी कह सकते हैं। तो calcium, minerals, carbohydrates, proteins, potassium, zinc, magnesium, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये इस फटे दूध के पानी में आ चुकी हैं। और कोई भी इंसान ये नहीं कह सकता कि दूध के या फटे दूध के पानी में क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, हमें मालूम नहीं। ज़्यादातर लोगों को ये मालूम होता है, इसलिए वो ख़ुद भी यूज़ करते हैं। अब अगर आप वो चीज़ आपको फ़ायदा करती है तो आपके प्लांट्स को फ़ायदा करेगी ही करेगी। तो आपने देखा कि मैंने उसको पाँच गुना ज़्यादा पानी में मिलाकर इस्तेमाल किया है और मैं उसको हर टाइप के प्लांट्स में दे रही हूँ। फ्लावरिंग प्लांट्स हों, फ्रूटिंग प्लांट्स हों, सब्ज़ी के पौधे हों, वाइन हो, किसी भी तरीके की उसको आप दीजिए तो जड़ों के विकास के लिए, टहनियों के तनों के विकास के लिए और पत्तों में बहुत बेहतरीन सा कलर लाने के लिए, साथ में ज़्यादा फ्रूट पाने के लिए और सब्जियां पाने के लिए, ये तो इसके फ़ायदे हैं ही। इसके अलावा इसको आप स्प्रे कीजिए, क्योंकि इसमें शैम्पू का पानी मिला हुआ है तो ये एक fertilizer और पेस्टिसाइड का काम करता ही है, फंगिसाइड भी है, तो कीटनाशक है ये। इसको पत्तों के ऊपर छिड़किए। सब्ज़ी की जो बेलें होती हैं उस पर कीड़ों मकोड़ों का अटैक बहुत होता है। मिट्टी में भी कुछ ऐसे कीड़े हो जाते हैं जो कि जड़ों को, तनों को खा जाते हैं, सड़ा देते हैं, आपके पौधे ख़त्म कर देते हैं। तो ऐसे में आपको पेस्टिसाइड मार्केट से ख़रीदने पड़ते हैं। अगर आप बहुत जल्दी जल्दी हफ्ते भर में इस ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करते रहेंगे तो आपके पौधे बिल्कुल हरे भरे रहेंगे, कोई भी कीड़े नहीं होंगे उसके अंदर और मिट्टी भी सेफ रहेगी, हेल्दी रहेगी। फ्लावरिंग फ्रूटिंग के लिए आपको गमले की मिट्टी को एसिडिक रखना होता है।
तो मिट्टी को एसिडिक बनाने के लिए भी ये फटी दूध का पानी या पनीर का पानी बहुत हेल्पफुल साबित होता है। तो यहाँ पर ये जो बचा हुआ है ना, इसको भी मैं मैश कर दूँगी। तो दो चार गमलों में या क्यारी में ये और हो जाएगा। तो मैं तो पनीर को भी ऐसे ही डाल देती हूँ। कुछ दिन में ये मिट्टी पर पड़े पड़े धूप निकलती है तो ये वो हो जाता है डीकम्पोज, गलने लगता है और इसको कीड़े मकोड़े खाकर जो उसमें जीव जंतु होते हैं ना, वो खाकर इसको एक fertilizer के रूप में बदल देते हैं, सॉलिड fertilizer के रूप में। क्योंकि ये मेरे बहुत बड़े बड़े से प्लांट्स हैं तो इन सब में कम पड़ता है, बारिश हो चुकी है, अगर मैंने ज़्यादा पानी नहीं भी मिलाया है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उसमें ऑलरेडी मिट्टी गीली है और लेकिन ज़्यादा है तो ये नीचे ड्रेनेज होल से निकलेगा नहीं, और अगर बारिश हो गई तो निकल भी सकता है, लेकिन तब तक ये एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि इतने ज़्यादा पत्तों के ऊपर पड़ा हुआ है ये। और अगर धूप निकल गई तो बहुत ही अच्छी बात है, फंगस भी नहीं क्रिएट होगी। फंगस वैसे भी नहीं क्रिएट होगी, क्यों? क्योंकि इसमें शैम्पू मिला हुआ है और उसकी खुशबू कीड़े मकोड़ों को पसंद नहीं आती, ना ही उसका टेस्ट पसंद आता है, तो वो बिल्कुल भी फंगस नहीं लगने देता है। ये तरीका मेरा अपना है, मैं अप्लाई करती रहती हूँ, आप मेरे बहुत सारे वीडियोस में देख सकते हैं। तो अगर आपको डाउट होगा नेक्स्ट डे मैं आपको फिर से दिखा दूँगी कि फंगस नहीं क्रिएट होती है। जो इंसान जो काम करता रहता है ना, वो वही शेयर करता है, और फिर आपके यहाँ अगर फंगस क्रिएट हो जाती तो उसके रीज़न दूसरे हो सकते हैं। मेरे जितने भी पुराने फ्रेंड्स हैं उनको मालूम है कि मैं अक्सर करके ये fertilizer देती हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। अल्लाह हाफिज़।